हेलो बच्चों, ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। मैं अमित आपको सिखाऊंगा कक्षा पाँच की गणित। तो बच्चों, हम अभी तक पढ़ रहे थे अध्याय एक, जिसमें हम क्या कर रहे थे, अभ्यास प्रश्न कर रहे थे। आपने इस अध्याय को पूरा पढ़ लिया और हम इसका क्या कर रहे थे, अभ्यास कर रहे थे। चलते हैं पेज पर, थोड़ा पीछे चलते हैं, देखते हैं कल क्या क्या था। जैसे कि हमने देखा था कि हमने कुछ क्वेश्चन आंसर किए थे। सबसे पहले शब्दों में लिखना सीखा, उसके बाद में जो विस्तारित रूप था उसको हमने संक्षिप्त रूप में सीखा, उसके बाद में जो क्वेश्चन नंबर तीन थे वो किए और हमने कहाँ तक कर लिए थे देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर नौ तक पूरे हो गए थे। आज हमें करना है क्वेश्चन नंबर तीन। क्या करना है क्वेश्चन नंबर तीन हमें करना था। क्वेश्चन नंबर नौ तक पूरे हो गए थे बच्चों, हमें करने हैं क्वेश्चन नंबर दस से शुरू करने हैं। ये क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस से हमें शुरू करने हैं। तो क्या कर सकते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है सबसे पहले कि तीन, चार, जीरो, पांच और एक का उपयोग करते हुए सबसे छोटा और सबसे बड़ा पांच अंकों का नंबर लिखें, अंकों की पुनरावृत्ति किए बिना। क्या करना है बच्चों, आपको अंक को वापस नहीं लिखने, एक ही की एक ही अंक को पुनः नहीं लिखना है, अंकों की पुनरावृत्ति नहीं करनी है आपको। तीन, चार, जीरो और एक की पुनरावृत्ति नहीं करते हुए आपको क्या करना है, अंक लिखने हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे बड़ा सबसे छोटा लिखना है, उसके बाद में सबसे बड़ा लिखना है। चलते हैं पेज पर, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस इस प्रकार था। सब पहले सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे छोटी संख्या लिखते हैं। सबसे छोटी संख्या क्या है बच्चों, क्वेश्चन नंबर दस का पहला भाग, सबसे छोटी संख्या। सबसे छोटी संख्या, जो सबसे छोटी संख्या थी वो हमें ज्ञात करनी थी। संख्या क्या दे रखी थी बच्चों, संख्या आपको दे रखी थी, संख्या आपके सामने है तीन चार तीन चार जीरो पांच और एक। इसका उपयोग करते हुए हमें क्या करना था, सबसे छोटी संख्या तथा सबसे बड़ी संख्या लिखनी थी। और हमें बात ये की गई थी बच्चों कि इसको क्या करनी है, जो अंकों के जो जो मतलब संख्याओं में अंक है उसकी पुनरावृत्ति नहीं करनी, मतलब एक ही अंक को दूसरी बार नहीं लिखना है। तो सबसे पहले छोटी संख्या को हम किस प्रकार से लिख सकते हैं, ये संख्या व्यवस्थित नहीं दी गई, उसको सबसे पहले लिखते क्या संख्या आएगी, सबसे छोटी संख्या जीरो, उसके बाद में एक, उसके बाद में तीन, फिर चार और अंत में पांच। तो ये इस क्वेश्चन को हम प्रयोग करके सबसे छोटी संख्या ये लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना बच्चों, सबसे छोटी संख्या ये लिख सकते हैं। उसके बाद में आपको दिखाई दे रहा है जैसे सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या लिखनी है। इन्हीं अंकों का प्रयोग करके सबसे बड़ी संख्या हमें यहाँ लिखना है। तो सबसे बड़ी संख्या किस प्रकार से लिख सकते हैं? सबसे पहले पांच, उसके बाद चार, उसके बाद तीन, फिर एक और अंत में जीरो। तो सबसे छोटी संख्या क्या हुई बच्चों? हम कह सकते हैं एक हजार तीन सौ पैंतालीस सबसे छोटी संख्या है। और सबसे बड़ी संख्या क्या है? सबसे बड़ी संख्या है बच्चों चौवन हजार तीन सौ दस। ठीक है बच्चों, अतः हम कह सकते हैं कि सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या आप ज्ञात कर सकते हैं। चलते हैं पेज पर, क्वेश्चन नंबर दस पूरा हो गया। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह कुछ इस प्रकार कह रहा है बच्चों कि संख्या दे रखी है, दिए गए अंकों का चार, पांच, आठ, जीरो और नौ का उपयोग करके अंकों की पुनरावृत्ति के बिना, मतलब अंकों को फिर से नहीं दोहराना है, पुनरावृत्ति के बिना पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखनी है। उसके बाद में क्या करना है? सबसे छोटी संख्या लिखनी है। तो बच्चों सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं? सबसे छोटी संख्या यहां लिख सकते हैं। सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या में सबसे पहले क्या आएगा? जीरो। फिर उसके बाद में बड़ी संख्या आएगी उससे चार, फिर उससे बड़ी बाद में संख्या आएगी पांच, उसके बाद में उससे बड़ी संख्या आठ और अंत में सबसे बड़ी संख्या नौ। तो सबसे छोटी संख्या, इन संख्या का प्रयोग करके सबसे छोटी संख्या लिखनी है और अंकों की पुनरावृत्ति नहीं करनी है। उसके बाद में हमें क्या करना था? सबसे बड़ी संख्या लिखनी थी। तो सबसे बड़ी संख्या को आप इस प्रकार से लिख सकते हो, नौ आठ नौ आठ पांच चार और जीरो। ये सबसे छोटी संख्या। सबसे बड़ी संख्या क्या थी बच्चों? सबसे बड़ी संख्या आप देख सकते हो बच्चों आपके सामने है। ये संख्याओं से हम कह सकते हैं कि चार हजार पांच सौ उन्नबे है जो सबसे छोटी संख्या इन संख्याओं को मिलाकर, और जो सबसे बड़ी संख्या है वो है बच्चों आपके सामने दिखाई दे रही है अंठानवे हजार पांच सौ चालीस। ठीक है, आगे संख्या क्या दे रखी है? क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह आपको बताना है कि सही है या गलत है। इसमें क्या करना है आपको? चिन्ह लगाना है या लिखना है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर बारह का एक देखते हैं। संख्या आपके सामने दे रही है, संख्या क्या है? इकाई दहाई सैकड़ा हजार, मतलब चार हजार पांच सौ चौंतीस। उस तरफ चार हजार पांच सौ चौंतीस संख्या दे रखी है और बीच में बराबर का चिन्ह लिखा हुआ है। उसके बाद में क्या है, आगे संख्या दे रखी है वापस इकाई दहाई सैकड़ा हजार। दूसरी तरफ संख्या देखते हैं तो चार हजार पांच हजार चार सौ चौंतीस। उस तरफ भी संख्या वही थी और दूसरी तरफ भी संख्या सेम ही थी। तो बच्चों आप देख रहे हैं कि दोनों तरफ संख्या समान है, तो समान के लिए हम बराबर के चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये सही है या गलत है? अतः हम कह सकते हैं कि यह सही है। क्या कह सकते हैं? यह सही है। आप अपनी नोटबुक में ऐड करते जाएं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर बारह में क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर बारह का दो देखिए, संख्या कुछ इस प्रकार से दे रखी है आपको। संख्या दे रखी है चौरानवे हजार पांच सौ तीस, चौरानवे हजार पांच सौ तीस संख्या दे रखी है। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, मतलब चौरानवे हजार पांच सौ तीस संख्या दे रखी है। उसके बाद में चिन्ह दे रखा है, उसके दूसरी तरफ आपको संख्या दिखाई दे रही है पैंतालीस हजार तीन सौ नौ। तो ये संख्या हम कह सकते हैं कि चौरानवे हजार पांच सौ तीस क्या पैंतालीस हजार तीन सौ नौ से बड़ी है? बिल्कुल बड़ी है। तो बड़े के लिए इसी चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं। जिस तरफ खुला वाला भाग हो वो बड़ा है। अतः हम कह सकते हैं कि चौरानवे हजार पांच सौ तीस पैंतालीस हजार तीन सौ नौ से क्या है, बड़ा है। तो ये क्या है, सही है। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। संख्या दे रखी है आपको चौसठ हजार पांच सौ बत्तीस, चौसठ हजार पांच सौ बत्तीस, उसके बाद में चिन्ह दे रखा है चौसठ हजार पांच सौ तैतीस। तो बच्चों देखो चौसठ हजार पांच सौ बत्तीस और चौसठ हजार पांच सौ तैतीस, तो बच्चों एक संख्या बड़ी है, तो बड़ी है ना, चौसठ हजार पांच सौ बत्तीस बड़ी है किससे, चौसठ हजार पांच सौ तैतीस से। तो हम कह सकते हैं कि चौसठ हजार पांच सौ तैतीस से छोटी संख्या है वो चौसठ हजार पांच सौ बत्तीस से है। तो छोटी के लिए कौन से चिन्ह का प्रयोग करते हैं, इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। तो ये क्या है, सही है। फिर आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार में। संख्या दे रखी है एक हजार आठ सौ तिहत्तर को विस्तारित रूप में किस प्रकार से कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको विस्तारित रूप करने हमने सीखा। विस्तारित रूप करने के लिए हमें क्या, हम किस प्रकार से कर सकते हैं, दाईं तरफ से शुरू करते हैं और क्या करते हैं, विस्तारित रूप में जो संख्या आती है उसके बीच में हम क्या करते हैं, उसको जोड़ते जाते हैं। तो सबसे पहले इकाई अंक, इकाई अंक लिख दिया, लिख दिया हमने तीन। फिर आगे क्या संख्या दे रखी है, आगे संख्या दे रखी है बच्चों, आगे संख्या दे रखी है आपको क्या है, सात दिखाई दे रही है। फिर उसमें आपको तीन जोड़ना था, क्या तीन जोड़ना था, तीन कहीं दिखाई दे रही है, नहीं, इसमें दस दिखा, दस लिखा हुआ है। इसमें क्या करना था, ये संख्या हम जोड़ेंगे तो ये संख्या शेष हमें प्राप्त नहीं होगी। इसमें क्या है, दस हजार तो यही हो गया, तो संख्या अलग है। तो और इसमें पूछा क्या था, एक हजार आठ सौ तिहत्तर को विस्तारित रूप में करना, ये विस्तारित रूप सही नहीं है, इसको गलत तरीके से लिखा गया है, अतः हम कह सकते हैं कि ये गलत है। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच में क्या दे रखा है बच्चों, पांच हजार नौ, पांच हजार नौ ये जो संख्या दे रखी है बच्चों, क्या सही है? पांच हजार नौ शब्दों में इस रूप में पढ़ा जा सकता है बच्चों, तो हम इसको इस रूप में पढ़ सकते हैं, ये क्या है, सही है। आगे चलते हैं बच्चों, संख्या दे रखी है आपको संख्या दे रखी है तीन लाख, सॉरी, तैयलीस हजार पांच, तैयलीस हजार चार सौ पचास में तीन का स्थानीय मान, स्थान मूल्य कौन सा है? तीन हजार पे है क्या? तो देखो बच्चों, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, मतलब तीन कहां पर है? हजार पर है, तो स्थान पर है क्या? हाँ तीन हजार पे है, तो ये क्या है? सही है, तो हाँ हम यहाँ सही लिख सकते हैं। आगे चलते हैं, क्या करना था आपको? क्वेश्चन नंबर तेरह, दिए गए नंबरों को क्या करना है? आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। ये आपके पास संख्या दी गई है बच्चों। सबसे पहले क्या है? बारह हजार। क्वेश्चन नंबर आरोही क्रम, आरोही क्रम मतलब क्या है? बढ़ते क्रम में। सबसे पहले छोटे से बढ़, बढ़ते क्रम में, मतलब छोटे से लेकर बड़े क्रम में आपको लिखना है, छोटे से बड़े रूप में लिखना है। तो आरोही क्रम का मतलब हमने देखा पिछले क्वेश्चन नंबर आठ और नौ में, तो हम उसको उसी प्रकार से कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं, संख्या दे रखी है आपके सामने बारह हजार चार सौ चौंतीस, उसके बाद में संख्या दे रखी है चौरानवे हजार तीन सौ इकतालीस, उसके बाद में संख्या दे रखी है बारह हजार तीन सौ उनसठ और अंत में संख्या दे रखी है चौसठ हजार चौसठ हजार पांच सौ सड़सठ। ये संख्या आपको दे रखी है, इसको क्या करना है आपको? आरोही क्रम में सजाना है। क्या करना है? आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। संख्या अव्यवस्थित है। सबसे पहले छोटी संख्या देखते हैं बच्चों, इसके अंदर छोटी संख्या कौन सी है? तो हम सबसे पहले सभी संख्याओं को बोलना सीखते हैं। ये संख्या है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। तो बच्चों संख्या क्या है? बारह हजार, बारह हजार चार सौ चौंतीस। तो बच्चों सबसे पहले है बारह हजार चार सौ चौंतीस, बारह हजार चार सौ चौंतीस, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे संख्या दिखाई दे रही है आपको चौरानवे हजार तीन सौ इकतालीस, चौरानवे हजार तीन सौ इकतालीस, चौरानवे हजार तीन सौ इकतालीस, चौरानवे हजार तीन सौ इकतालीस के बाद में दिखाई दे रहा है आपको बच्चों बारह हजार तीन सौ उनसठ, बारह हजार तीन सौ उनसठ आप देख पा रहे हो। उसके बाद में आपको संख्या दिखाई दे रही है चौसठ हजार, चौसठ हजार पांच सौ सड़सठ। आपको क्या करना है बच्चों, उसमें से सबसे पहले सबसे छोटी संख्या ढूंढनी है। तो बच्चों दिखाई दे रहा है आपको बारह हजार, फिर उसके बाद में चौरानवे हजार, उसके बाद में बारह हजार और फिर चौसठ हजार। तो बच्चों आप इनमें से देख सकते हैं सबसे छोटी संख्या वो है बारह हजार वाली। अब बारह हजार वाली भी दो संख्या, बारह हजार वाली दो संख्या कौन सी है? बारह हजार चार सौ चौंतीस और दूसरी संख्या कौन सी है? बारह हजार तीन सौ उनसठ, बारह हजार तीन सौ उनसठ, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद में देखते हैं बारह हजार के बाद में जो उससे बड़ी संख्या है फिर कौन सी अंत में आपको दिखाई दे रहा है चौरानवे हजार, जो अंत में सबसे बड़ी संख्या है वो हमें दिखाई दे रही है, सबसे बड़ी संख्या, ठीक है, सबसे बड़ी संख्या दिखाई दे रही है।
बारह हजार यहाँ आपको दिखाई दे रहा है, बारह हजार वाले दोनों संख्या दे दी, उसके बाद में चौसठ हजार वाली, चौसठ हजार पांच सौ सड़सठ वाली संख्या ले ली, ठीक है। और अंत में जो बचता है वो कौन सी है? अब देखो बच्चों मेरी बात सुनो, इनमें भी आपको कंफ्यूजन होने वाली बात है, इनमें भी आपको कंफ्यूजन होगा कि हमें क्या करना है। बारह हजार वाली दो संख्या दे रखी है, सबसे पहले आपको चूज करना है संख्या, आपको लिखने के बाद में आपको क्या करना है, इन सब के ऊपर चूज करना है। देखो सबसे पहले बारह हजार वाली दो संख्या हमने देखी, ये बारह हजार वाली संख्या, ये बारह हजार वाली संख्या, बारह हजार चार सौ चौंतीस क्या है, बारह हजार चार सौ चौंतीस और संख्या दे रखी है बारह हजार तीन सौ उनसठ। तो सबसे पहले बच्चों देखो तीन सौ बड़ा होता है, तीन सौ, तीन सौ पहले आता है, चार सौ पहले आता है, तो हम कहते हैं गिनती में सबसे पहले तीन सौ आता है। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, बारह हजार तीन सौ उनसठ, ये सबसे पहले आएगा, ठीक है। उसके बाद में संख्या देखते हैं वापस बारह हजार वाली, तीन सौ के बाद में आता है चार सौ, बारह हजार चार सौ चौंतीस, ठीक है, ये लिख दिया। बारह हजार वाली संख्या हो गई क्या, बारह हजार वाली संख्या पूरी हो गई। उसके बाद में इससे बड़ी संख्या देखो, अब संख्या बची दो, चौरानवे हजार वाली और चौसठ हजार वाली। तो बारह हजार के बाद में शेष जो बड़ी संख्या वो दिखाई दे रही है चौसठ हजार पांच सौ सड़सठ, तो हम कह सकते हैं चौसठ हजार पांच सौ पांच सौ सड़सठ। आप इस प्रकार से लिख सकते हो। और अंत में जो संख्या दिखाई दे रही है वो कौन सी है, चौरानवे हजार, चौरानवे हजार तीन सौ इकतालीस। ठीक है बच्चों, ये संख्या दे रखी है। तो हमें इस प्रकार से जो अव्यवस्थित था हमने क्या किया, व्यवस्थित रूप से करना सीखा। सबसे पहले सबसे छोटी संख्या और अंत में सबसे बड़ी संख्या, तो हम इस प्रकार से इसको आरोही क्रम में व्यवस्थित कर सकते हैं, कर सकते हैं ना बच्चों। क्वेश्चन नंबर एक पूरा हुआ, उसके बाद में दूसरी संख्या पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दो पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो दिखाई दे रहा है आपको, संख्या दे रखी है इस प्रकार से, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। तो क्या है, तिरानवे हजार। सबसे पहले हमें संख्या दे रखी है तिरानवे हजार दो सौ चालीस। ठीक है बच्चों, हमने इस संख्या पढ़ना सीख लिया, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। तो दस हजार को हम इस प्रकार से दोनों को एक साथ में बोल सकते हैं तिरानवे हजार दो सौ चालीस। तो हम सबसे पहले लिखते हैं तिरानवे हजार, तिरानवे हजार दो सौ चालीस। ठीक है, तिरानवे हजार दो सौ चालीस लिख दिया। उसके बाद में दूसरी संख्या देखते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। तो मतलब अस्सी, दूसरी संख्या इन दोनों को साथ में बोल सकते हैं अस्सी हजार चार सौ तीस, अस्सी हजार चार सौ तीस, अस्सी हजार चार सौ तीस को आप बच्चों इस प्रकार से लिख सकते हो। आगे हम देखते हैं अगली वाली संख्या क्या दे रखी है, संख्या दे रखी है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। तो जो संख्या होती है इन दोनों को आगे वाली संख्या को हम साथ में बोल सकते हैं। तो संख्या दे रखी है बच्चों नब्बे हजार आठ सौ। संख्या कितनी है अगली वाली, नब्बे हजार आठ सौ। तो आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हो नब्बे हजार आठ सौ।
उसके बाद में अगली संख्या देखते हैं बच्चों। संख्या दे रखी है, क्या संख्या दे रखी है बच्चों? इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो नब्बे हजार आठ सौ एक, नब्बे हजार आठ सौ एक हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। संख्या हमारे पास में। अब क्या करना है, इन संख्याओं के माध्यम से हमें ढूंढ के बताना है कि सबसे पहले कौन सी संख्या आएगी। तो सबसे पहले आपको ज्ञात होना चाहिए कि देखो सबसे छोटी संख्या इनमें कौन सी दिखाई दे रही है। यह है तिरानवे हजार, यह है अस्सी हजार, ये नब्बे हजार और नब्बे हजार। तो सबसे छोटी संख्या है वो है अस्सी हजार, अस्सी हजार, अस्सी हजार चार सौ तीस, ये सबसे छोटी संख्या है, ये सबसे पहले आएगी। अब देखो बच्चों, अस्सी हजार के बाद में बड़ी संख्या कौन सी है? नब्बे हजार वाली। तो नब्बे हजार वाली संख्या में भी आपको कंफ्यूजन होगा, ये हो गया कैंसिल, क्योंकि इसका मान हमने ज्ञात कर लिया, सबसे पहले निकाल लिया। उसके बाद में दूसरा क्या था, नब्बे हजार वाला। नब्बे हजार वाली दो संख्या दिखाई दे रही है। नब्बे हजार में सबसे पहले क्या आता है, देखो नब्बे हजार आठ सौ, संख्या दो बची थी, नब्बे हजार वाली दो, नब्बे हजार आठ सौ और नब्बे हजार आठ सौ एक, दो संख्या आपको मिल गई। अब आप कह सकते हो इसमें से कैसे तुलना कर सकते हो, इसमें भी नब्बे है, इसमें भी नब्बे है, दोनों सेम है। इसमें आप देख सकते हो इसमें आठ सौ है और इसमें आठ सौ एक है, अतः हम कह सकते हैं आठ सौ पहले आता है, आठ सौ एक बाद में आता है। तो पहले क्या लिखेंगे, नब्बे हजार आठ सौ वाली संख्या पहले आएगी। ठीक है बच्चों, उसके बाद में तीसरी संख्या देखते हैं, ये संख्या भी कैंसिल हो गई। उसके बाद में आते हैं नब्बे हजार आठ सौ एक। ठीक है बच्चों, इससे जस्ट बड़ी संख्या, और अंत में जो लास्ट में जो संख्या बची वो सबसे बड़ी संख्या वो कौन सी है, तिरानवे हजार दो सौ चालीस, ये सबसे बड़ी संख्या। तो हमने आरोही क्रम में, आरोही क्रम मतलब क्या है, छोटे से लेकर बड़े रूप में लिखना सीखा। ये छोटी संख्या थी और अंत में ये सबसे बड़ी संख्या है। ये सबसे छोटी संख्या, ये सबसे बड़ी संख्या, छोटा फिर बड़ा फिर उससे बड़ा और लास्ट में सबसे बड़ा। तो बच्चों हमने आरोही क्रम में लिखना सीखा। लास्ट में क्या करना है, क्वेश्चन नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर चार क्या करना है आपको, होमवर्क में करना है। क्या करना है, क्वेश्चन नंबर जिसके नीचे मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, क्वेश्चन नंबर चार और क्वेश्चन नंबर तीन, इन दोनों को क्या करना है, होमवर्क में लेना है। स्क्रीनशॉट प्लीज। तो बच्चों आपको ज्ञात है कि आज हमने इन अध्याय को कंप्लीट कर लिया है और हमने इनके अभ्यास प्रश्न थे वो भी पूरे किए हैं। आज की कक्षा में बच्चा इतना ही, आगे बढ़ेंगे कल, तब तक के लिए धन्यवाद।